तो साथ बन दोते तो कल के लिए बन सकती है आज की लिए नहीं बनेगी तो बेटर है कि कोई QN है तो ले एक सेक्टर स्पेसिफिक डिसकेशन था जो लास्ट टाइम पे भी हम मैंने किया हुआ था ये लास्ट में चलते हुए जो सिमेंट और आपका रियालिटी सेक्टर चला हुआ है नाव रियालिटी सेक्टर अल्रेड़ी आज गीवन है जो ठीक देखने को मिला है सिमेंट सेक्टर में भी आज थोड़ा बहुत रिक्तावरी है लेकिन यह रिक्तावरी अगर फीजल आउट हो जाती है बाई एंड अफ दे और बाई तुमारो देन माई व्यूव मच मोर साइट कंपर्म हो जाएगा क्योंकि आभी तक हम लोगों नहीं य देख रहा हूं और रिवर्सल आ चुके है रियलिटी में भी चार्ट में देख रहा हूं तो अल्रेडी चोटे-बोटे रिवर्सल आच चुके है अन दे अधर साइड जो एक चीज़ देखने को आज मिल रही है थोड़ा बहुत सर्प्राइजिंग है मेरे लिए भी वह एक आई-टी में रिक और निफ्टी आई-टी में सुंदर सा रिक और आया हुआ है और अगर रिक टिकता है तो यह कई ना कई इंडिकेशन देगा मेरे लिए यहां से पीचल आउट होना चालू ना कर दे तो बैंक निफ्टी ने आज का जो लो बनाया है वह ध्यांसे देखने के लायक होगा वहाँ से मेरे इसाब से पास्टो पॉइंट का रिक औरी बैंक निफ्टी में आ चुका है तो अगर यह लोज आगे आने वाले दिनों में कटते हैं तो जो सेल उप रहेगा वह शायद से ब्रूटल रहेगा शायद से कई ना कई इंटर्चेंज करते हुए द लोग बैंकिंग में अगर आज का लोग कट हो जाता है आगया आने वाले दो तिन दिनों में जो है चालीस अजार तीनसको साट रुप्या यह कह रहा है विशाल सर कि पेकोशन इस बेटर देन क्योर सावधानी रखें बाद में पच्टाने से बहतर है कि सावधानी के साथ में और इस समय सावधानी कैसे जड़नी वह उन्होंने बहुत क्लियली बता दिया और सब तरीके के लोगों के आपको पता होगा कि आपके कितना परसेंट लाल और कितने स्टॉक्स हैं और उसमें से कितने हरे में और कितने लाल में तो उसके सारे एक स्ट्राटेजी पूरी बता दी सबके लिए बढ़िया दरीके से चीक है और बहुत है कि विशाल सर फिर आप कुछ खरीदारी तो इस समय कराएंगे नहीं वैसे मैं पिछले दो वीक से कोई खरेदारी कर रहा ही नहीं रहा हूं सब्सक्राइब या एक और करंदीप भला जी के सवाल था कि बेटर ऑपर्शुनिटी के लिए दो स्टॉक्स बताएं तो लेकिन विशाल सर कोई दो स्टॉक्स अभी भी बता सकते हैं या नहीं बताने मेरे इसाब से यह लेवल आवएड करने लायक लेवल है लेकिन होटेल इंडस्ट्री में कुछ चॉक्छा परफॉर्म करते हुए दीख रहा है तो आपको अगर वह इंडस्ट्री में आप कॉंसेंट्रेट करें तो मैं अभी कोई नाम कोट नहीं करना चाओंगा लेकिन बहुत डिटेल में वो बता रहे हैं कि क्यों एक डाउंसाइड एक्सपेकेट है तो यह चुटा मुटा हो सकता है कि वो कोई स्टॉक बताएं और वो बढ़ भी जाए लेकिन ओवर ओल थोड़ा सा भी समय और कभी भी रिस्क और जिस तरह करेगा है उसके चलते ही समय बहु समझने की चीज़ है लेकिन फिर भी अगर अप्टाइद नहीं चाहते हैं तो इस पूरे शोग को आप इछे से देख सकते हैं बहुत सारे अनले समय साथ में जुड़े थे और कुछ एक ने कुछ एक चीज़ें दी हैं या पोटफोलियो पिक की पूरी प्लेलिस्ट है तो वो भी चीज़ों को देख सकते हैं लेकिन पूरी कॉल आपकी है और आपको अपने फिनेंशल एडवाईजर से भी एक बार कंसल्ट जरूर कर लेना शाहिए